जय हिंद दोस्तों। तो फाइनली SSC Constable GD भर्ती 2022 आपका आंसर की यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं constable GD in CAPF SSF rifleman GD in Assam Rifles 2022 भर्ती यहाँ पे, और यहाँ पे आंसर की का पीडीएफ आप सभी देख सकते हैं। तो इसे आप सभी को कैसे डाउनलोड करना है और अभी आपका जो है ये आंसर की रिलीज किया गया है। तो सबसे पहले तो आप सभी को बता दें, जब आप आंसर की डाउनलोड करेंगे उसके बाद यहाँ से आप सभी चेक कर पाएंगे कि आपका कौन सा प्रश्न सही है और कौन सा गलत। जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, फर्स्ट जो यहाँ पे प्रश्न है तो इसमें जो ऑप्शन जो है कैंडिडेट के द्वारा वन चूज किया गया है, लेकिन इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन तीन है। इसका मतलब कि ये प्रश्न कैंडिडेट ने गलत किया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन नंबर दो की बात करें तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन है कैंडिडेट ने चार चूज किया है और जो इसका राइट आंसर है वह चार ही होगा, तो इसका मतलब कि ये प्रश्न सही है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे तीन नंबर में देखेंगे जो कैंडिडेट के द्वारा ऑप्शन चूज किया गया है दो और एसएससी के द्वारा भी दो ऑप्शन जो है सही बताया गया है, इसका मतलब कि ये भी प्रश्न सही है। तो इस तरह से आपको जो है अपना चेक करना है कि आपका, और ये भी प्रश्न आप सभी देख सकते हैं इस कैंडिडेट का सही है। तो इस तरह से आप सभी देखेंगे कि आपका कितना प्रश्न सही है और कितना प्रश्न गलत है। तो इसे आपको कैसे चेक करना है चलिए आप सभी को बताते हैं। तो इसे चेक करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउजर या गूगल को जो है ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है ऑनलाइन सरकारी जॉब। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन सरकारी जॉब। जैसे ही आप सभी टाइप करेंगे आपके सामने ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम एक साइट ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पे सिंपली जो है आप सभी यहाँ पर देखेंगे ये जो साइट है आपका ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम, इस तरह से जो है पेज ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आएगा। तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देखेंगे लेटेस्ट न्यूज के सेक्शन में SSC GD answer key download 2023। तो सिंपली इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको फिर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखेंगे SSC GD important link और यहाँ पे SSC GD answer key check link. तो इसके सामने क्लिक here पर आपको सिंपली जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे जो है आपका रोल नंबर पूछा जाएगा, तो सिंपली आप अपना रोल नंबर यहाँ पे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड की बात करें तो पासवर्ड में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है डीओबी जो है वो डीओबी यहाँ पे आपको फिल करना है और then आपको लॉग इन पर क्लिक कर देना है। लॉग इन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे जो है सिंपली आपको क्लोज का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा, जहाँ पे आप सभी यहाँ पे देखेंगे क्लिक here का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो सिंपली इस क्लिक here के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
इसके बाद दोस्तों आपके सामने जो SSC GD का आंसर की का पीडीएफ है वह आपके सामने डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो यहाँ से आप सभी चेक कर पाएंगे कि आपका जो है कितना प्रश्न सही है और कितना प्रश्न गलत है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। जो स्टेप आपको बताए हैं उस स्टेप के माध्यम से आप सभी अपना आंसर की चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप सभी आंसर की अपना चेक कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।